नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको सुपारी खाने के कुछ अनेक फायदों के बारे में बता रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, सुपारी के कमाल फायदे हैं। जी हाँ दोस्तों, हमारे देश में सुपारी का दो तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, एक तो पूजा पाठ में और दूसरा पान पान मसाले में भी इस्तेमाल उसका बहुत अच्छे से किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन लोगों में ये धारणा है कि उनके स्वास्थ्य से इसके लिए बहुत ज़्यादा हानि होगी। जी हाँ दोस्तों, बहुत कम लोग जानते हैं कि सुपारी में बहुत कम औषधीय गुण होते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसमें प्रोटीन 4.9 प्रतिशत, कार्बोहाइड्रेट सैंतालीस प्रतिशत, वसा 4.4 प्रतिशत और खनिज द्रव एक प्रतिशत होता है। साथ ही इसमें टैनिन, गैलिसाइड्स, एरिकोलिन, एरिकेन जैसे एल्कलाइड्स पाए जाते हैं। चलिए दोस्तों, अब आप सुपारी से होने वाले लाभ सीधे सीधे आपको बताते हैं। जी हाँ दोस्तों, डायबिटीज के कारण कई लोगों को बार-बार मुंह सूखने की समस्या होती है, इसलिए ऐसा लोग सलाह दी जाती है कि जब भी मुंह सूखे एक सुपारी का टुकड़ा मुंह में रख ले, क्योंकि इसे चबाने से बड़ी मात्रा में सलाइवा निकलता है। जी हाँ दोस्तों, सुपारी में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। इसे जलाकर इसका पाउडर बनाना रोजाना मंजन के रूप में इस्तेमाल करने से दांतों में सड़न से बचाव किया जा सकता है। इससे आपके दांत भी चमकने लगते हैं और आपके दांत मोती जैसे साफ हो जाते हैं। सुपारी का काढ़ा बनाकर घाव पर लगाएं। इसके बारीक चूर्ण लगाने से खून बहना बंद हो जाता है, कुछ ही देर में घाव भी भर जाता है। जी हाँ दोस्तों, सुपारी के खाने से तंत्रिका तंत्र उज्जीवित होती है। इस पर हुए रिसर्च से भी एक बात सामने आई है कि इसे चबाने से तनाव महसूस नहीं होता, जिससे आप डिप्रेशन की बीमारी से बच सकते हैं। सुपारी में एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होता है जो विषैले पदार्थों को फ्री रेडिकल्स को बाहर निकालने का मदद करते हैं। इससे हमारा शरीर बहुत ज्यादा बचा रहता है। जिन लोगों को इसकी रिफेनिया, जो कि एक तरह की दिमागी बीमारी है, उनको सुपारी का सेवन करने की सलाह दी जाती है। एक रिसर्च से यह बात सामने आई है कि इस बीमारी में जो रोगी सुपारी का सेवन करते हैं उनके लक्षणों में सुधार आता है। सुपारी में मौजूद टैनिन नामक तत्व एंजियोटेंसिन हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखने में बहुत ज्यादा उपयोगी होता है। तो जाना दोस्तों आपने सुपारी के कितने फायदे होते हैं और यदि आप इसका सही तरह से प्रयोग करेंगे तो यह आपके शरीर में हानि नहीं बल्कि लाभ ही पहुंचाएगी। तो दोस्तों, आप भी आज से सुपारी का सेवन करना स्टार्ट कर दीजिए। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए और मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि हमें ऐसे वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती रहती है।